हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए ना बहुत ही मज़ेदार टिप्स लेके रख के आई हूँ। ये टिप्स आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगी। सर्दियों में बहुत मुश्किल लगता है किचन का काम, तो इन सात हैक्स से बनाएँ इसे आसान। सबसे पहला है, आलू उबालने में लगेगा आधा समय। आप आलू को उबालने से पहले उसमें कांटे की मदद से थोड़ी छेद कर लें। ये स्टेप आपको भले ही छोटा सा लगे, लेकिन सिर्फ एक इस स्टेप से आलू को उबालने का जो समय है वो आधा हो जाएगा। आप आलू में दोनों साइड से छेद करें, इससे अंदर तक आलू अच्छे से पक भी जाएगा और कुकिंग के साथ साथ आलू को उबालने का समय भी बचेगा। दूसरा है लहसुन और प्याज छीलने की ट्रिक। सर्दियों में लहसुन और प्याज छीलना भी किसी बड़े काम से कम नहीं लगता है। सर्दी में तो हाथ पहले से ही इतने ठंडे होते हैं कि और इन्हें एक एक कर छीलना बहुत आफत भरा काम लगता है। ऐसे में आप एक छोटी सी स्टेप कर सकते हैं। ये छोटी सी स्टेप है लहसुन और प्याज को गर्म पानी में डालने की। इससे दो फ़ायदे होंगे। पहला तो ये कि ये बहुत आसानी से छिल जाएगा और दूसरा ये कि थोड़ा सा पहले ही पकने लगेगा और इस कारण कुकिंग टाइम भी काफ़ी कम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, तीसरा है पहले से ही बनाए सब्जी मसाला। आप सब्जी मसाला भी बहुत ही आसानी पहले से बनाकर रख सकती हैं, जिससे रोज़ रोज़ सब्जी मसाला भूनने का समय बच जाएगा। जब भी आपके पास समय हो तब इसे बनाकर रख ले और फिर बाद में 10 से 15 दिनों तक रोज़ाना आराम से इसका इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, आपको किस तरीके से बनाना है और ये मैं आपको बताऊंगी, आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आई तो वीडियो को अभी लाइक कर दें। आपको क्या करना है कि पहले ले लेना है आपको चार से पाँच टमाटर, चार लगभग आपको प्याज ले लेनी है, तीन से चार हरी मिर्च ले लेनी है, दस से बारह आपको लहसुन की कलियां लेनी है, एक से दो इंच अदरक का टुकड़ा लेना है, या आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। बड़ी लाल मिर्च लेनी है जिसे हम अचार में डालते हैं ना, वो लेनी है और ये ऑप्शनल है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीसें और फिर ज़्यादा तेल डालकर इस मसालों को कढ़ाई में 20 से 25 मिनट के लिए भूनें। अभी आपको लग रहा है कि 20 से 25 मिनट बहुत ज़्यादा है, लेकिन 10 से 12 दिन के कुकिंग टाइम के हिसाब से ये काफ़ी कम है। ध्यान रहे कि इसमें तेल ज़्यादा लगता है क्योंकि इसे हमें जो है कई दिनों तक चलाना है। ये अचार वाली लाल मिर्च इस मसाले का फ्लेवर और स्वाद दोनों देगी, लेकिन ये पूरी तरह से ऑप्शनल है और इस मिर्च को डालने से इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है सात दिन तक ही रहेगी। अगर आपको उससे ज़्यादा इसे चलाना है तो ये ना डालें। चौथा है, दूध उबालने वाला बर्तन नहीं होगा गंदा। एक सबसे बड़ी समस्या जो सर्दी में देखी जाती है वो है बर्तन धोने में आने वाली आलस। ऐसे में अगर बर्तन में ज़्यादा गंदगी होगी तो ये बहुत ख़राब लगेगा। दूध के बर्तन में अधिकतर नीचे की ओर दूध की मलाई जैसा कुछ जम जाता है वो घिसना अपने आप में एक बड़ा काम है और इसे कई बार साफ़ करने में आफत आ जाती है। वो ना जमे, इसके लिए आप दूध के बर्तन में शुरुआत में ही थोड़ा सा पानी डालें और उसके ऊपर डालकर उबालें। बस यही करना है और कुछ नहीं। पांचवा है, दूध को उबालने से रोके। कई बार ऐसा होता है कि आप दूध गैस पर रखकर भूल जाते हैं और ये उबल कर नीचे गिर जाता है। ये बहुत झंझट भरा काम है और इसे साफ़ करना भी काफ़ी मुश्किल है। ऐसे में सिर्फ एक छोटी सी आप ट्रिक आजमा सकते हैं। इससे जो है आपका दूध जो है वो गिरने में रुक रुक सकता है, ताकि आपको जो सर्दियों में एक्स्ट्रा काम ना करना पड़े। आपको क्या करना है, दूध के बर्तन के ऊपर एक करछी रख दें। आप लकड़ी की करछी रख सकते हैं या फिर स्टील का बर्तन रख सकते हैं, दोनों ही सही लगेगा। ये आपको दूध को उबलने से रोकेगा। और छठा है, दाल नहीं लगेगी कुकर से बाहर। सर्दियों में कुकर की सफाई एक बहुत बड़ा काम लग सकती है। कुकर के ढक्कन में अगर दाल चिपकी रहेगी तो ये और भी मुश्किल होगा। ऐसे में सबसे अच्छा तरीका ये साबित होगा कि आप दाल को उबालते समय उसमें दो तीन ड्रॉप्स वेजिटेबल ऑयल डाल दें। ऐसा करने से आपकी दाल कुकर के ढक्कन से बाहर नहीं आएगी। ये तरीका आसान भी है और आपका काम झटपट भी हो जाएगा। सातवां है quick five minute breakfast recipe. सर्दियों के समय सुबह सुबह नाश्ता बनाना काफ़ी मुश्किल लगता है। ऐसे में क्यों ना हम नाश्ता बनाने के लिए एक पॉचिंग का इस्तेमाल करें। आपने बहुत बार हाफ फ्राई एग खाया होगा या आमलेट बनाया होगा, लेकिन सिर्फ पाँच मिनट में अगर आपको ये परफेक्ट स्टीम एग चाहिए तो ये रेसिपी आपके काफ़ी काम आएगी। आप माइक्रोवेव सेफ कप या माफ़ी ट्रे में एक चम्मच पानी डालें और उसके ऊपर अंडा फोड़ कर डाल दे। इसके ऊपर चाहे तो अभी नमक और काली मिर्च मिलाएं या फिर इसे पकाने के बाद मिला सकते हैं। अब इसे माइक्रोवेव में फाइव मिनट के लिए बेक कर लें। ध्यान रहे कि माइक्रोवेव को पहले ही आपको प्रोहीट करके रखें और इसका तापमान भी ज़्यादा होना चाहिए। बस आपका फाइव मिनट वाला ब्रेकफास्ट तैयार है और आप इस पर नमक मिर्च लगाकर ऐसे ही खा सकते हैं, ना झंझट और ना ही कोई मेहनत वाला काम। तो थे ये कुछ हैक्स जो आपको सर्दियों में आरामदायक लग सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कौन सा टिप्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन के प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल पे ज़रूर कर दीजिएगा। इससे मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी, वही फ्री में। आप सबसे पहले आप मेरी वीडियो को देख पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।